नमस्कार दोस्तों, मैं अनुराग कुमार आपका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल वेक्टर एजुकेटर पर, और शो का नाम है पाँच का पंच। तो आज हम जानेंगे sco क्या होता है, ठीक है, shanghai cooperation organisation के बारे में पूरी जानकारी जानेंगे कि इसकी शुरुआत कहां से हुई, इसका गठन कहां से हुआ, कौन-कौन से देश हैं, और अभी हमारे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह मॉस्को के लिए रवाना हुए हैं रूस, इस बैठक में भाग लेने के लिए। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं और जानते हैं। तो सबसे पहले एक कोट, हर छोटा बदलाव बड़ी कामयाबी का हिस्सा होता है, ठीक है दोस्तों, ध्यान रखना। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। जैसा कि आप जानते हैं sco shanghai cooperation organisation, ठीक है दोस्तों, ये क्या है, ये इसका मुख्यालय कहाँ है? तो सबसे पहले जानिए कि इसका मुख्यालय है बीजिंग में। बीजिंग कहाँ है? चीन में है। और इसकी आधिकारिक भाषा क्या है? तो इसकी आधिकारिक भाषा चाइनीज और रशियन है, ठीक है दोस्तों, ध्यान रखना इसको। और इसके सेक्रेटरी जनरल कौन है? तो इसके सेक्रेटरी जनरल है व्लादिमीर नोरोव, जो कि पूर्व विदेश मंत्री उज्बेकिस्तान के थे, ठीक है दोस्तों। तो अब ये संघ की, तो अब हम ये जानें कि इस संघ को बनाने की जरूरत क्यों पड़ी, ठीक है दोस्तों। यूरेशिया का राजनैतिक, कौन सा दोस्तों, राजनैतिक, आर्थिक और सैनिक संगठन है, ठीक है दोस्तों। तो परिभाषा sco की क्या है? यह एक राजनैतिक, आर्थिक और सैनिक संगठन है। तो दोस्तों इसकी स्थापना कब हुई, अभी हम ये जानते हैं। चलिए, इसकी स्थापना 26 अप्रैल, दोस्तों ध्यान रखना, 26 अप्रैल 1996 में, ठीक है दोस्तों, पांच देशों ने मिलकर, कैसे? रसिया, चाइना, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान और तजाकिस्तान, ये पांच देशों ने मिलकर 26 अप्रैल 1996 में शंघाई, क्या दोस्तों, शंघाई पांच नामक एक संगठन बनाया, ठीक है दोस्तों। अब इसके साथ क्या हुआ, 15 जून 2001 को, 15 जून 2001 को इसमें और एक देश शामिल हुआ उज्बेकिस्तान, और इसका नाम किया गया शंघाई सिक्स। तो छह देश हो गए दोस्तों। चलिए अब इसी के साथ sco का नाम जून 2002 में, कब? जून 2002 में एक ट्रीटी साइन हुई और यह अस्तित्व में आया 19 सितंबर 2003 को। इसका नाम हो गया shanghai cooperation organisation. ठीक है दोस्तों, अब आगे की घटना, जब बैठक सन 2016 में अस्ताना, कहां पर? कजाकिस्तान में जब इस बैठक हुई तो इसमें औपचारिक रूप से भारत और पाकिस्तान, किसको? भारत और पाकिस्तान को सदस्य बनाने का फैसला किया गया, जो कि 9 जून 2017 से ये दोनों देश sco के सदस्य बन गए। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे जानते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं इसके मेंबर स्टेट, अब इसके मेंबर जैसे मैंने आठ बोले, China, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Russia, Tajikistan, Uzbekistan, India और पाकिस्तान, इसके क्या हैं? सदस्य हैं। अब इसके ऑब्जर्वर स्टेट कौन-कौन से, जैसा कि आप देख रहे हैं अफगानिस्तान, तो ये कब से है? ये 2012 से है। ठीक है दोस्तों, अब बेलारूस और ईरान ये दोनों 2008 से हैं और मंगोलिया इसका ऑब्जर्वर 2005 से, अरबेजी, अरबेजन और कंबोडिया। ठीक है दोस्तों, अब हम ये तीनों जो इसके डायलॉग पार्टनर हैं ये सन 2008 से हैं। ठीक है दोस्तों, नेपाल 2015 से है, श्रीलंका 2009 से है और टर्की 2012 से इसके डायलॉग पार्टनर हैं। ठीक है दोस्तों, अब इसके गेस्ट अटेंडेंस कौन-कौन है? एशिया, तुर्कमेनिस्तान, सीआईएस और यूएस इसके गेस्ट अटेंडेंस हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए अब देखते हैं, यहाँ दो चीजें हैं, एक है काउंसलिंग ऑफ हेड और councilling of state. Counselling of head में जितने भी प्रेसिडेंट हैं, कौन दोस्तों प्रेसिडेंट है, वो इसके हेड है काउंसलिंग में, और काउंसलिंग ऑफ स्टेट में देशों के प्रधानमंत्री। ठीक है दोस्तों, अब अगर देखा जाए तो इसकी और इसकी पहली बैठक दोनों में अंतर है दोस्तों, ध्यान रखना, काउंसलिंग ऑफ हेड और काउंसलिंग ऑफ स्टेट दोनों में अंतर है। अगर हम बात करें काउंसलिंग ऑफ हेड की पहली बैठक 14 जून 2001 को शंघाई चीन में हुई थी। ठीक है दोस्तों, कहाँ हुई थी? शंघाई चीन में हुई थी। ठीक है दोस्तों, अगर हम काउंसलिंग ऑफ स्टेट की देखें तो इसकी पहली बैठक अल्मेटी, क्या दोस्तों अल्मेटी कहाँ पर है? कजाकिस्तान में है। यहां पर इसकी पहली बैठक हुई थी ठीक है दोस्तों, चलिए अब अगर हम देखें तो 2019 में काउंसिलिंग ऑफ हेड की बैठक किर्गिस्तान में हुई थी। ठीक है दोस्तों, और 2020 में इसकी बैठक कहाँ होनी है? रूस के सेंट पीटर्सबर्ग में। ठीक है दोस्तों, अगर काउंसिलिंग ऑफ स्टेट की बात करें तो 2019 में इसकी बैठक जो हुई थी वो हुई थी ताशकंद में। कहाँ? ताशकंद उज्बेकिस्तान में। और 2020 में इंडिया में होनी है। ठीक है दोस्तों, ध्यान रखना, काउंसिलिंग ऑफ हेड अलग है, काउंसिलिंग ऑफ स्टेट अलग है। ठीक है दोस्तों, चलिए अब इसके बारे में जानते हैं करंट। हाल में ही हमारे देश के रक्षा मंत्री श्री राजनाथ सिंह कहाँ जा रहे हैं? sco की बैठक में शामिल होने के लिए मॉस्को जा रहे हैं। ठीक है दोस्तों, ध्यान रखना मॉस्को। लेकिन वो वहां पर अपने ही चीन के साथ जो हमारा विवाद चल रहा है उसके चलते हुए अपने ही समकक्ष चीनी रक्षा मंत्री वैन फे, क्या दोस्तों, वैन फे से मुलाकात नहीं करेंगे क्योंकि तनाव अभी चल रहा है। लेकिन साथ साथ में भारत रूस के साथ, ध्यान रखना, भारत रूस के साथ अपनी नौसेना के साथ एक युद्धाभ्यास करने जा रहा है जिसका नाम है इंद्र, इंद्र, जो कि बंगाल की खाड़ी में 4 और 5 सितंबर को होगा। ठीक है दोस्तों, क्या क्या इंद्र, ध्यान रखना दोस्तों, इंद्र युद्धाभ्यास किस दो सौ, दो देशों के बीच में होता है? भारत और रूस के बीच में होता है। ये कब से हो रहा है? ये सन 2005 से इन दो सौ, दोनों देशों के बीच हो रहा है। ठीक है दोस्तों, तो ये चीजें आपको ध्यान रखनी है। धन्यवाद। हम, मुझे लगता है कि आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इसे लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर कीजिए ताकि बाकी लोगों को भी यह पता चल सके। नमस्कार, जय हिंद।